नेक्स्ट की दरब बढ़ते हैं एक्ट्राइश 3.2 का क्वेश्ट नमरr 4 फॉर क्वेश्टिन कहाई है क्वेश्ट्ट है विच वन फॉलविंग पियर ऑफ लिनीर इक्वेश्टिंट अपर एंकंसिस्टिंट तो आपको बताना है कि जो पार्ट से उन में से कौन से इनकंसिस और अगर कोई consistent है consistent आपर consistent अगर वो consistent है obtain the solution graphically तो उसका solution जो है वो graph पे शोग करो तो हम चेक करते हैं हमारा पहला part है x plus y is equal to 5 2x plus 2y is equal to 10 तो इसको इदर लिया है और इसको भी x plus y minus 5 is equal to 0 2x plus 2y minus 10 is equal to 0 अब हम क्या करेंगे a1 by a2 निकालेंगे a1 by a2 so 1 is equal to 2 right जिसके आगे कुछ नहीं हमान होता है ना b1 by b2 1 upon 2 and c1 by c2 is minus 5 minus 10 तो अब हम इसको रखते हैं 1 upon 2 1 upon 2 minus 5 upon minus 10 minus से minus cancel हो जाएगा क्या हैगा 1 upon 2 तो तो तीनों ही आपस में बराबर आ रहे हैं तो लिख लेए लिखते हैं a1 by a2 b1 by b2 is equal to c1 by c2 तो यह कोंसे condition हो गई यह condition होगे consistent की यह तो consistent की condition थी ना तो हम क्या लिखेंगे कि consistent है और क्योंकि consistent है तो हम इसका graph द्रॉब करना पड़ेगा पहले हम लिख देते हैं therefore it is consistent तो अगर रांसर कंसिस्टेंट है तो उसका graph द्रॉब करने तो हम इसका graph द्रॉब करेंगे तो सबसे पहले table में ला लेते हैं पहली equation का और दूसरी equation का ठीक है तो हम x की जगा रखते हैं 0 जब हम x की जगा 0 रखेंगे तो y कितना हर जगा 5 next put करते हैं x की जगा हम रख लेते हैं 1 जब x की जगा 1 रखेंगे इस equation में तो क्या आएगा 1 प्लेस y is equal to 5 जो plus होने तरह कि क्या हो जाएगा minus तो y कितना आएगा 4 दो चीज़े आ चुकी है solutions आ चुके है ठीक है अब आप चाहो तो तीसरा भी निकाल सकते हो next हम इसको करते है solve x की जगा 0 रख लेते हैं तो 2 multiply 0 plus 2y is equal to 10 0 plus 2y is equal to 10 y is equal to 10 upon 2 which is 5 तो यानि कि जब 0 रख है x की जगा तो y कितना है आएगा 5 next x की जगा 1 रख लेते हैं 2 multiply 1 plus 2y is equal to 10 2 plus 2y is equal to 10 जो यह प्लस हो रहे हैं क्या हो जाएगा minus और y की value क्या आएगी 4 तो हमारे पास table बन चुकी है एक बार हम table में रख देते हैं values को x y जब x की जगा रख है 0 तो y कितना है 5 जब x की जगा रख है 1 तो y कितना है 4 ऐसी इसकी भी table बना लेते हैं जब x की जगा रख है 0 तो y कितना है 5 जब x की जगा रख है 1 तो y कितना है 4 यानि की दोनों ही table same आ रही है इसको बनाते हैं तो अब हम इस table को put करते हैं पहला है 0 पे 5 तो वो कहा बनेगा यहां पर क्या लिखेंगे 0 पे 5 नेक्स है 1 पे 4 तो 1 हीरा and 4 है तो क्या लिखेंगे 1 पे 4 तो line कुछ इस तरहीके से जाएगी और यह हमारा graph होगा यह जो points है guys आपको दिख रहे हैं कि दोनों same है तो वो points इन पे लाए करेंगे यानि कि line के उपर line बन रही है इसी के उपर दूसरी line जा रही है इस तरहीके से यह इसका graph तो इसके second part के तरफ move करते हैं पता लागाते हैं कि कई consistent है यह inconsistent है x-y is equal to a 3x-3y is equal to 16 तो सबसे पहले जो equal to के इधर है उसको इधर लाना है x-y is equal to minus 8 is equal to 0 3x-3y minus 16 is equal to 0 तो a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 तो यह कट जाएगा जाएगा 1 upon 2 तो यानि कि a1 by a2 तो आपस में बराबर है लेकिन कौन बराबर नहीं है c1 by c2 तो यह कूंसी equation हो जाती है a1 by a2 जब बराबर है b1 by b2 के लेकिन किसके equal नहीं है c1 by c2 तो यह condition है inconsistent की और inconsistent consistent में question mention कर रहें कि आप क्या नहीं बनाएंगे graph नहीं बनाएंगे झायक झायक बनाएंगे symptom हो पस्था जब बनाएंगे झायक झायक मेंदो यह जाएंगे सुनलव तो यह कaggi दो 安ाइंगे